आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ ऐसी कोई ख़ास कैंडल जिसके लिए मैं बहुत ऑब्सेस्ड हूँ। इसको डो बाउल कैंडल बोलते हैं। I think this is the cutest prettiest way to present a candle. अगर स्पेशली आप रस्टिक और फार्म हाउस लुक ढूंढ रहे हैं तो ये लकड़ी की बनी होती है। इसको अलग अलग तरीके से डिज़ाइन कर सकते हैं और मार्केट में डो बाउल जो है वो डिफरेंट डिफरेंट कलर में भी अवेलेबल है। जैसे कहीं कुछ डार्क होते हैं, कुछ बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं और वाइट कलर के भी होते हैं। आज के एपिसोड में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे इस बाउल को हम कैंडल के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। आप सोच रहे होंगे कैसी पागल है, लकड़ी के बाउल को कैंडल बना रही है, इसमें आग लग सकती है। तो आप सही सोच रहे हैं। ये डो बाउल जो होता है पुराने टाइम में इसको किचन के अंदर आटा गूंदने के लिए यूज़ किया जाता था, बट लोग अभी भी इसको किचन में यूज़ करते हैं। ये वुड का होता है लेकिन इस पर स्पेशल केमिकल का स्टेन किया जाता है, इसको पेंट किया जाता है ताकि इजीली आग नहीं पकड़े। और ये बहुत पॉपुलर हो रहा है इस टाइम में क्योंकि ये एक बहुत क्यूट सा टेबल सेंटर बनता है एंड दूसरा इसको कैंडल एक बार ख़त्म होने के बाद वापस से रीयूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ आप उसके अंदर कुछ रख के एक सेंटर पीस के जैसे भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास सारी सप्लाई यहाँ पे रखी हुई है और सब कुछ नीचे लिस्ट में लिखा हुआ है, तो आपको पता चले कि मैं क्या क्या चीज़ों का यूज़ कर रही हूँ उसको बनाने के लिए। याद रखिए हर कोई कैंडल अलग तरीके से बनाता है। मेरे पास मेरा डो बाउल है, फिर उसके बाद मेरे पास विक है, ग्लू गन है, एक पैन है, पोरिंग पॉट है, थर्मामीटर है, प्रेस्टो पॉट है, वैक्स है और एक स्केल भी है, क्योंकि मैं अपनी वैक्स और फ्रेगरेंस को नापूंगी उसके बाद में मैं डालूंगी, क्योंकि कैंडल के अंदर मेजरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मैं बहुत अप्रिशिएट करूंगी। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं फार्मूला की, ताकि हमें जानना है कि कितना वैक्स चाहिए और कितना फ्रेगरेंस ऑयल चाहिए। तो उसके लिए ये फार्मूला हम यूज़ करते हैं जो है fill weight divided by 100 plus fragrance oil percentage. ये देगा हमें कितना वेट वैक्स का चाहिए। लगभग 14 आउंस का जो बाउल है उसके अंदर टोटल वैक्स वेट 14 आउंस होगा, तो उसको हम चेंज करेंगे ग्राम्स में। ये होगा लगभग 400 ग्राम के आसपास। 400 gram divide by 110 percentage. ये टोटल जो वेट आया हमें वैक्स का वो आया 364 ग्राम। 364 ग्राम वैक्स वेट, तो फ्रेगरेंस ऑयल का वेट होगा 36 ग्राम। 400 माइनस 364 इक्वल्स 36 ग्राम। तो अब यहाँ पे हमारे पास है फ्रेगरेंस ऑयल का वेट प्लस वैक्स का वेट। अब हम सबसे पहले वैक्स को नापेंगे।
तो एक पोरिंग पिक्चर को हमने लिया जो कि हम सीधा बॉइलिंग वाटर के अंदर रखेंगे क्योंकि हम यहाँ डबल बॉयलर मेथड यूज़ कर रहे हैं। उस पोरिंग पिक्चर को हम वेइंग स्केल पर रखकर ज़ीरो करेंगे तो अब जो भी वैक्स डालेंगे वो टोटल वैक्स का वेट होगा। सो यहाँ पे हम 365 ग्राम के आसपास वैक्स लेंगे। इसको अब हम गर्म करने के लिए रख देंगे और अब हम फ्रेगरेंस ऑयल को नापेंगे। यहाँ पे मैं पिचुली रोज़वुड फ्रेगरेंस ऑयल का कैंडल बनाऊंगी। पिचुली रोज़वुड को मैं अपनी वेबसाइट पर सोल मेडिटेशन के नाम से बेचती हूँ और ये मुझे मेरे बचपन की याद दिलाता है क्योंकि मेरी मम्मी हमेशा पूजा के टाइम एक अगरबत्ती यूज़ करती थी, वो रोज़वुड की थी। और जब भी मैं इस कैंडल को जलाती हूँ मुझे एग्जैक्टली सेम फीलिंग होती है कि मैं अपने बचपन के घर में हूँ और समहाउ ये मुझे अपने बचपन की मेमोरी लेन पर लेके जाती है। इसलिए मैंने सोल मेडिटेशन दिया है। अगर आप रोज़ के और पिचुले के फ़ैन हो तो डेफिनेटली आपको भी ट्राई करनी चाहिए। जब तक हमारी वैक्स गर्म हो रही है मैं यहाँ पर अपना बाउल को तैयार करूँगी। मैं विक को बाउल के अंदर रखूँगी क्योंकि ये बाउल बहुत बड़ा है और लकड़ी का बना है, इसलिए मैं प्रेफर करूँगी विक थोड़ा सा अंडर विक रहे, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं हो। सो यहाँ पे मैं 4 विक यूज़ करूँगी और विक को चिपकाने के लिए विक स्टिकर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप विक ग्लू यूज़ करना चाहते हैं तो भी फ़ाइन है, लेकिन मैं विक स्टिकर प्रेफर करती हूँ ताकि इसको क्लीन करके बाद में मैं फिर से यूज़ कर सकूँ। कैंडल की गुणवत्ता इस बात से पता चलती है कि वो उसकी सेंट कैसी है, वो कितना सुगंधित है। सेंट्स के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कैंडल की विक, क्योंकि विक जो है वो डिसाइड करती है मेल्टिंग पूल। अगर हमने छोटा विक लिया है तो वो टनलिंग होगा और वैक्स प्रॉपरली मेल्ट नहीं होगा और हो सकता है कि आपका वैक्स वेस्ट हो और सेंट कुछ भी स्मेल नहीं आए। अगर विक हमने बहुत बड़ा लिया है तो बहुत फास्ट चलेगा, हो सकता है कि कैंडल का एरिया बहुत गर्म हो और उससे आग पकड़ने के चांसेस हो सकते हैं, तो वो सुरक्षित नहीं होगा। सो कैंडल के अंदर सुरक्षा के साथ साथ उसकी स्मेल भी बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि कैंडल की गुणवत्ता उसी के ऊपर निर्भर करती है।
हमारी वैक्स ऑलमोस्ट रेडी है, लेकिन मैं फिर भी 190 तक टेम्परेचर के पहुंचने का वेट करूंगी, क्योंकि जैसे ही मैं उसको निकालूंगी वो ठंडा हो जाएगा और मेरा टारगेट है 185 के ऊपर फ्रेगरेंस ऑयल को ऐड करना, और यहाँ 185 फ़ारेनहाइट की बात कर रही हूँ। मैं 200 के ऊपर तक नहीं लेके जाऊँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म भी जो वैक्स यूज़ कर रही हूँ उसकी स्ट्रक्चर को चेंज कर देता है और आपका एंड प्रोडक्ट बिगाड़ देगा। सो मैं हमेशा 190 और 200 के बीच में टेम्परेचर रखती हूँ और समहाउ मैं बहुत सालों से वही यूज़ कर रही हूँ और वो मेरे लिए बेस्ट वर्क करता है। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारा वैक्स तैयार है। ये 195 टेम्परेचर दिखा रहा है। सो ये रेडी है, इसको हम पानी में से निकाल लेंगे। अब हम इसको उतार लेंगे और 185 पर फ्रेगरेंस ऑयल डालेंगे। फ्रेगरेंस ऑयल डालने के बाद हम 1 से 2 मिनट तक उसको चलाएंगे ताकि फ्रेगरेंस ऑयल और वैक्स के जो मॉलिक्यूल्स है वो अच्छे से बाइंड हो जाए, ताकि जब हम कैंडल को यूज़ करें तो वो बहुत अच्छा फ्रेगरेंस दे और बेस्ट कैंडल बने। जब वैक्स का टेम्परेचर 150 के आसपास होगा, थोड़ा ठंडा होगा, तब मैं बाउल के अंदर डालूंगी। इस टेम्परेचर पे इसलिए डालती हूँ ताकि किसी प्रकार का सिंक होल नहीं हो और सरफेस इवन हो। वैक्स को पोर करने के बाद में I will make sure कि विक सेंटर में हो। अगर विक सेंटर में नहीं होगा तो कैंडल अच्छे से नहीं जलेगा। विक सेंटर के लिए मैं विक होल्डर का यूज़ करती हूँ, बट मेरे पास बहुत बड़ा विक होल्डर नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे वुड स्टिक और नाइफ़ का यूज़ करूँगी ताकि मेरी विक सेंटर में रहे। इसके बाद जब वैक्स ठंडा हो जाएगा तो हम विक को काट कर इसको डेकोर कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि डो बाउल कैंडल तैयार है, बहुत अच्छा सरफेस आया है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा विक कटिंग। हम यहाँ पे सिज़र का यूज़ कर रहे हैं विक कट करने के लिए और ये बिल्कुल तैयार है। एक वीक के लिए इसको क्योर करेंगे, उसके बाद में ये रेडी है गिफ्ट के लिए। ये बहुत अच्छा क्रिसमस गिफ्ट हो सकता है, दिवाली हॉलीडे गिफ्ट हो सकता है और ये एक डेकोरेटिव पीस के जैसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। Subscribe my channel for more videos. और अगले वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि अगर आप घर बैठे बिज़नेस करना चाहते हैं तो कौन से ऐसे बिजनेसेस हैं जिसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप घर बैठे कर सकते हैं।